प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे सभी अभ्यर्थियों के लिए एक स्वर्णिम काल है, खास करके तब जब हमने इतनी इरेगुलरिटी देखी है, हमने इतनी विषमताएँ देखी हैं, पदों की इतनी कम संख्या देखी है, चयन का एक निश्चित स्वरूप नहीं देखा है। आज की डेट में हमारे सामने एक अवसर है, हमारे सामने एक मौका है जिसको हम भुना सकते हैं, हम अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। इतने सालों की हमारी मेहनत रंग ला सकती है अगर हम आज से कमर कस लें, तैयारी करने का एक जुनून मन में बना लें, क्योंकि आपने सरकार और विभाग का एक सकारात्मक स्वरूप देखा है। सरकार और विभाग अब सजग है पदों को देने के लिए, पदों पर पदों पर नियुक्ति करने के लिए। कल ही आपने ssc का यह नोटिस देखा जिसमें ssc की इस नोटिस को जो कि 20 तारीख को अनाउंस की गई है, पब्लिश की गई है, इस नोटिस में ssc ने साफ-साफ लिखा है, अगर आप देख रहे हैं ध्यान से, तो इसने कहा है कि the process would be taking the process of filling about the 70,000 additional vacancies. यहां पर केवल vaccancy नहीं लिखा है, एडिशनल वैकेंसीज लिखा है। इसका अर्थ है कि जो परंपरागत पद हैं ssc के, चाहे वो अलग-अलग प्रकार के विभाग हों, जैसे कि सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, ssc जीडी हो, या जो और डिपार्टमेंट के पद जो ssc के द्वारा भरे जाते हैं, उन पदों को एज इट इज रख करके 70,000 अतिरिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया की जा रही है। आप अगर इसको जोड़ें तो पिछले कुछ दिनों, कुछ दिन पहले की बात मैं बताऊं तो एक सरकार की तरफ से बयान जारी हुआ था जिसमें कहा गया था कि आने वाले 1.5 सालों में 10 लाख से अधिक पदों पर, 10 लाख पदों की बात अगर करें, इस पदों पर चयन प्रक्रिया पूरी की जाएगी। इस 10 लाख पदों पर चयन प्रक्रिया की कड़ी में ही 70,000 पदों को दिया गया है। हालांकि इस नोटिस में साफ-साफ लिखा गया है कि यह 70,000 आने वाले एक वर्ष में भरे जाएंगे और एक वर्ष में 70,000 पद भी कम नहीं होते हैं जो भी एडिशनल हैं, क्योंकि परंपरागत पद जो बेसिकली पहले वाले पद थे, चाहे वो सीजीएल रहे हो, चाहे सीएचएसएल रहे हो, चाहे ssc जीडी रहा हो, या अलग-अलग प्रकार के जो ssc के पद रहे हो, उनको तो एज इट इज भरे जाना है। तो इस कड़ी में एक सकारात्मक रूप है जिसके बारे में साफ-साफ कैंडिडेट्स को एडवाइज किया गया है, अभ्यर्थियों को इस बात के लिए बताया गया है कि आप नियमित तौर पर साइट को विजिट करते रहें और जानकारी अर्जित करते रहें विभाग के बारे में, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, आगामी नोटिस के बारे में, क्योंकि यह प्रक्रिया अब जल्द ही पूरे होने वाली है। इस बात को हम इस, इस वजह से कह रहे हैं कि आने वाला जो समय हो चुनावी काल है। सरकार केंद्र के जो सेंट्रल लेवल की vaccancy है उसमें तेजी लाने की पूरी कोशिश कर रही है और क्यों ना करें, यह एक मौका उनके लिए भी है। तो उनके लिए है तो हमारे लिए तो खास करके है, क्योंकि हम एज ए अभ्यर्थी हम सफल होना चाहते हैं और इतने पदों को अगर एक समय में एक साथ देखते हैं तो हमारे हौसले बुलंद हो जाते हैं और हम चाहते हैं कि हम इस चीज को अर्जित करके सफलता का जो एक हमारे पास ब्रेक लगा हुआ था हमारे जीवन में, उसको हम अब तोड़ें और आगे बढ़ करके सफलता को अर्जित कर लें और अपने जीवन को सफल बना लें।
हमें सकारात्मक हम तब भी हुए, अभी कल ही हमने एक नोटिस देखी रेलवे की, अगर आपने देखा हो तो ध्यान से देखिएगा। कहा गया कि अगले मतलब जुलाई से एक लाख पदों पर भर्ती करने की यह प्रक्रिया भी चालू होने वाली है, जिसमें अगर आप पूरी तरह से इसको पढ़ेंगे तो डेढ़ साल में दस लाख सरकारी नौकरी देने की घोषणा की एक कवायद तेज कर दी गई है। यह नोटिस पहले आई थी, इसके बाद ssc की जो नोटिस आई उसको हमने देखा तो ज़ाहिर सी बात है कि हमारे भी हौसले बुलंद हुए और हमें भी आपके सामने अग्रसर होकर आगे आकर बात कहने में अब कोई गुरेज नहीं है, क्योंकि हमने बहुत सारी नोटिस देखी, बहुत सारी ऐसी गतिविधियाँ देखी, लेकिन हम आपके सामने नहीं आए। हम जानते थे कि यहाँ पर कहीं ना कहीं कुछ समस्या थी, लेकिन आज हम पूरा कॉन्फिडेंट हैं और इस बात को जानते हैं कि ये जो पद हैं अब ये भरे जाने हैं। तो हम भी आपको अब पूरी तरह से सजग करना चाहते हैं कि आप भी अब अपनी तैयारी में कोई कोर कसर ना छोड़ें। एज एन इंस्टीट्यूशन मैं, संस्थान, हम सब पूरी तरह से तैयार हैं इन तैयारियों को कराने में और तैयारियों के लिए आपको प्रेरित करने में। हमने कुछ गतिविधियाँ अपने संस्थान की तरफ से पहले से भी प्रारंभ कर रखी है, जिस पर आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जो पब्लिक गतिविधियाँ हैं, बैचेस के माध्यम से हैं। चाहे आप अगर हम कुछ पब्लिक के लिए बात बताएँ तो ये देख रहे होंगे, अगर आप संस्थान target with alok का चैनल देख रहे हैं, इंस्टीट्यूट को देख रहे हैं, तो आप इन गतिविधियों को प्रतिदिन देख रहे हैं, जिसमें यूपी ट्रिपल एस सी पेट से लेकर के रेलवे ग्रुप डी की बात अगर किया जाए, ssc बैंक रेलवे की बात किया जाए, अलग-अलग प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए लाइव कक्षाएँ डेली की डेली चल रही हैं। आप अगर दोपहर में एक बजे से लेकर, सॉरी, बारह बजे से लेकर दो बजे तक, बारह से एक, एक से दो, दो से तीन, सॉरी, दो से तीन आप देखेंगे तो आपको अलग-अलग विषय जो कि महत्वपूर्ण है ssc के लिए, बैंक के लिए, रेलवे के लिए, उनके नियमित अभ्यास सत्र चलाए जा रहे हैं। खास करके ssc बैंक की बात किया जाए तो हम लोग तीन बजे इंग्लिश की क्लास, दस बजे मैथमेटिक्स की क्लास, रीजनिंग की क्लास को लेकर के आपके सामने आने वाले हैं और आ भी रहे हैं, नियमित तौर पर एक कक्षाएं आपको दिख भी रही हैं। तो हमारा प्रयास रहेगा कि हम इस तैयारी में आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल सकें। अलग-अलग मुख्य विषयों को, चाहे मैथमेटिक्स हो, चाहे वो रीजनिंग हो, चाहे वो आपकी इंग्लिश हो या जीएस जीए के विषय हो, उस पर हम अपनी जो हमारी पकड़ है, जो हमारी हमारी एफर्ट है, हम आपके साथ साझा कर सकें और आपकी तैयारी में एक रोल की तरह, एक, एक जिम्मेदार इंस्टीट्यूट की तरह से, एक जिम्मेदार मेंटर अध्यापक की तरह से हम आपके साथ पार्टिसिपेट करते रहें और आगे बढ़ करके आपको नियमित तौर पर इस तैयारी को हम कराते रहें। इसके साथ साथ मैं आपको जाते जाते कहूंगा कि आप इन तैयारियों के लिए किसी भी प्रकार की कोई कोताही मत बरतिए, हमसे संपर्क में रहिए, हम इस, हमसे जो बेहतर हो सकेगा हम आपके लिए करते रहेंगे। इस संस्थान के कुछ कॉलिंग नंबर हैं, अगर आपको कभी भी ऐसा लगता है कि इन तैयारियों को लेकर के किसी भी प्रकार की आपके अंदर अवेयरनेस की कमी होती है, कोई कंफ्यूजन होता है, किसी भी प्रकार की समस्या होती है, तो इसको एज ए स्क्रीनशॉट जरूर रखिए और यहाँ पर जब भी कभी जरूरत पड़ी निसंकोच आप फोन करके इन नंबर्स पर संस्थान में बातचीत करके अपनी तैयारी को और पुख्ता और मजबूत बना लें। तो अब हमें देर नहीं करना है, अब हमें सजग होना है, हमें आगे बढ़ना है और इस आगे बढ़ने की कड़ी में हम आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने को तैयार हैं। आप सभी भी तैयार होकर आगे बढ़िए और जो अवसर आने आए हैं या आ रहे हैं आगे चल करके उसको बना लें और अपने जीवन को सफल बना लें, अपने जीवन में आगे बढ़ने की इस स्टेप को जरूर क्रॉस करें। Thank you so much, धन्यवाद सभी को।